Dear students welcome to my channel Mathematics Studies. आज हम B A B S C six semester की book real and complex analysis के चैप्टर नंबर सिक्स के एक्सरसाइज 6.2 का जो conformal mapping है उसका पार्ट टू देखेंगे। सबसे पहले मेन बात है जो आप पार्ट वन देख के आएँगे, वहाँ पे मैंने आपको ये फिगर बिल्कुल अच्छे से करा दी थी हर एक बात। अब बस मैं एक बार मोटा मोटा आपको बताऊंगी क्या है हमारा इसके अंदर, ठीक है। सबसे पहले हम थ्योरम के स्टेटमेंट देखेंगे, वहाँ पे मैंने बिल्कुल अच्छे से सब बता दिया था। पार्ट वन देखेंगे तभी समझ आएगा आगे का, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है ये आपकी, इसलिए मैंने पार्ट्स में कराया ताकि ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, लेंथी ना हो जाए। देखो क्या है, the necessary and sufficient condition for the transformation. Necessary और सफिशिएंट कंडीशन क्या है conformal होने की, कि जो एफ जेड वो एनालिटिक होना चाहिए और F dash Z not equal to zero होना चाहिए। ये तो है कि conformal है तो ये दोनों चीज़ें होंगी और ये दोनों चीज़ें हैं तो conformal होगा, ठीक है। उसके बाद conformal के लिए तो हमने ये पढ़ रखा है कि जेड प्लेन और डब्ल्यू प्लेन में जो टेंजेंट्स, जो कर्व हैं उनकी टेंजेंट्स के बीच में जो एंगल रहेगा अगर वो सेम हो जाए तो conformal mapping हो जाएगी। और एफ जेड एनालिटिक का मतलब क्या है कि वो हमारे उस पॉइंट के ऊपर भी और उसकी नेबरहुड में भी फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा और differentiation not equal to zero होगा। ये बातें हमें गिवन है कि conformal है तो ये प्रूव करना है, ये दोनों है तो conformal प्रूव करनी है। सबसे पहले हम कंडीशन इज सफिशिएंट लेके चलेंगे। उसके लिए हमने एक डायग्राम बनाया था जेड प्लेन डब्ल्यू प्लेन, उसके अंदर हमने दो कर्व लिए थे, टेंजेंट ड्रॉ करी थी। जो टेंजेंट है वो हमारी अल्फ़ा वन और अल्फ़ा टू एंगल बना रही है। फिर हमने कॉर्ड्स ड्रॉ करी थी हमारे जेड वन जेड नोट से लेके जेड वन का डिस्टेंस, जेड वन से लेके जेड जेड नोट से लेके जेड टू का डिस्टेंस इक्वल है। और हमने जो कॉर्ड्स के साथ एंगल बनाए थे वो थीटा वन और थीटा टू बनाए थे। सिमिलर डायग्राम इसी तरीके का था, वो लास्ट लेक्चर मैंने आपको कराया, पहले वो देखना है अच्छे से। तो ये डायग्राम हो गया हमारा। उसके बाद अब क्या है, ध्यान से सुनो। पहले मैं ये रफ लगा लो जो मैं अभी बता रही हूँ आपको, ये आपको एग्जाम में इस तरीके से नहीं लिख के आना है, इसके अंदर बताऊँगी। देखो ये रफ है कि ध्यान से सुनना। मान लो मेरे पास इस तरीके से कोई वैल्यू है, ये देखो ये कर्व है जेड नोट से जेड वन या फिर जेड नोट से जेड टू, ये लगा लो, जैसे ये डिस्टेंस है जेड वन से जेड नोट से जेड वन, ठीक है। ये हमारी क्या है, कॉर्ड है। अगर मेरा कोई पॉइंट है वो यहाँ से स्टोर, मान लो कोई एक चींटी है वो यहाँ से आ रही है, फिर यहाँ पे आ गई तो ये डिस्टेंस ये हो गया, फिर वो यहाँ पे आ गई तो डिस्टेंस ये हो गया, यहाँ आ गई तो डिस्टेंस ये हो गया, यहाँ आ गई तो ये हो गया। और एक पॉइंट पे वो इस तरीके से आएगी कि जो मेरा कॉर्ड है वो मेरा यहाँ पे इस तरीके से हो जाएगा कि वो टेंजेंट की तरह बिहेव करेगा। अगर जो मेरा जेड वन जेड नोट की तरफ अप्रोच कर रहा है तो जो मेरा कॉर्ड है वो टेंजेंट की तरह बिहेव करना शुरू हो जाएगा। इसका मतलब अगर मेरा जेड वन जेड नोट की तरफ टेंड कर रहा है, या फिर मैं बोलूँ Z one minus Z naught zero की तरफ टेंड कर रहा है, या फिर मैं बोलूँ ये डिस्टेंस हम आर ले रहे हैं, या फिर मैं बोलूँ आर जीरो की तरफ टेंड कर रहा है, तो जो मेरा कोड है वो टेंजेंट की तरह बिहेव करेगा। कोड के एंगल क्या थे हमारे थीटा वन और थीटा टू, टेंजेंट के एंगल क्या थे अल्फा वन और अल्फा टू। इसका मतलब अगर मेरा जेड वन जेड नोट की तरफ अप्रोच करेगा या फिर आर जीरो की तरफ अप्रोच करेगा, जो थीटा वन है वो अल्फा वन की तरफ अप्रोच करेगा और थीटा टू अल्फा टू की तरफ अप्रोच करेगा। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे हम ये डिस्टेंस कम करते जाएंगे, जेड वन जैसे जैसे जेड नोट को अप्रोच करेगा वैसे वैसे जो कोड है वो टेंजेंट की तरह बिहेव करेगी। और अगर कोड टेंजेंट की तरह बिहेव कर रही है तो जो हमारे कोड वाले एंगल होंगे वही टेंजेंट वाले एंगल होंगे। तो जो थीटा वन है वो अल्फा वन को अप्रोच करेगा और थीटा टू अल्फा टू को अप्रोच करेगा। ये बात आपकी कहीं बीच में यूज़ होगी, अभी मैंने आपको पहले स्टार्टिंग में ये बात बता दी, ठीक है। अब हम करते हैं स्टार्ट। स्टार्ट किस तरीके से करेंगे इसके अंदर, पहले हम प्रूव करेंगे कन्फॉर्मल वो चीज़ है, मतलब हम एनालिटिक लेके चलेंगे और उसका differentiation not equals to zero लेके चलेंगे और हमें प्रूव करना कन्फॉर्मल है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, Z one minus Z naught जो ये डिस्टेंस है और Z two minus Z naught वो डिस्टेंस है वो हमने लेना है, ठीक है। अगर हम मोड के अंदर ले रहे थे तो हम यहाँ पे क्या ले रहे थे, इसको आर, मतलब mod of Z one minus Z naught R ले रखा है मैंने, क्योंकि मैग्नीट्यूड हमने लिया है। लेकिन अगर हम इस तरीके से लेते तो ये बातें मैंने आपको पहले भी बता रखी हैं, अगर आपने सारे लेक्चर देख रखे तो आपको पता ही है कि हम किस तरीके से लेते हैं। अगर मैग्नीट्यूड ना हो तो आर ई की पावर आयोटा थीटा वन, ठीक है। और इसको कैसे लिखेंगे, आर ई की पावर आयोटा थीटा टू, क्योंकि Z two minus Z naught के केस में जो हमारा एंगल है वो हमारा थीटा टू है और Z one minus Z naught के केस में हमारा एंगल जो है वो थीटा वन है। तो हमने इस तरीके से ले लिया, ठीक है। उसके बाद जो हमारे अल्फ़ा वन और अल्फ़ा टू है वो एंगल बना रही हैं हमारी tangents on the curve C one and C two curve के ऊपर जो हमारी टेंजेंट्स हैं ना वो अल्फ़ा वन और अल्फ़ा टू एंगल बना रही है। इस तरीके से आपको लिखना है जैसे बुक में लिख रखा है, मैं आपको समझाऊंगी बिल्कुल एक एक लाइन कि हम लिखेंगे अल्फ़ा वन और अल्फ़ा टू हमारे एंगल्स हैं जो कि टेंजेंट के साथ बन रहे हैं on the curve C one and C two, ठीक है। उसके बाद क्या है कि अगर मेरा आर जीरो की तरफ अप्रोच करेगा, ये बात मैंने पहले ही बता दी थी, तो जो मेरा थीटा वन है वो अल्फ़ा वन की तरफ अप्रोच करेगा और थीटा टू अल्फ़ा टू की तरफ अप्रोच करेगा। बिल्कुल सिमिलरली इसी तरीके से मैं बोलूँगी इसकी बात कि जो मेरा बीटा वन और बीटा टू है वो एंगल्स हैं कर्व की टेंजेंट के साथ। कर्व क्या है यहाँ पे सी वन डैश और सी टू डैश, कर्व के टेंजेंट के साथ जो एंगल है वो बीटा वन और बीटा टू है, ये बात आप यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। जो कर्व है वो हमारी C one dash and C two dash curve के साथ जो हमारा बीटा वन और बीटा टू एंगल बन रहा है, ठीक है। उसके बाद जो हमारा W one minus W naught और मेरा W two minus W naught, उनका डिस्टेंस भी हम लेंगे। W one minus W naught हमारा क्या होगा, डब्ल्यू वन देखो, एक बात और इसमें है कि मैंने क्या बोला था जब हमने स्टार्टिंग की थी लास्ट लेक्चर में ये बताई थी मैंने आपको ये बात, कि जो हम स्टार्टिंग लेके चलते हैं तो हम जो डिस्टेंस है जेड नोट जेड वन का और जेड नोट जेड टू का इक्वल लेके चलते हैं। अगर इक्वल लेके चलते हैं और वो हमने उनकी मोड वैल्यू are ली थी तो ये तो हमने यहाँ पे दोनों जगह आर आर लिख दिया, लेकिन इसमें तो इक्वल नहीं होता है ना। अगर इसमें इक्वल नहीं है तो एक के लिए तो हम लेंथ एल वन ले लेंगे, एक के लिए हम एल टू ले लेंगे। ओके तो हम क्या करेंगे, W one minus W naught हम लेंगे एल वन ई की पावर अयोटा, एंगल है फाइव वन तो फाइव वन, ठीक है। और W two minus W naught क्या ले लेंगे, एल टू ई की पावर अयोटा फाइव टू, इस तरीके से ले लिया। सिमिलर अगर मेरा, देखो, अगर मेरा एल वन ज़ीरो की तरफ टेंड करे, मतलब ये डिस्टेंस ज़ीरो की तरफ टेंड करे, बिल्कुल सिमिलर बात है वही, तो मेरा क्या हो जाएगा, जो मेरा बीटा वन है वो किसकी तरफ टेंड हो जाए, सॉरी जो मेरा फाइव वन है वो किसकी तरफ टेंड हो जाएगा, बीटा वन की तरफ, क्योंकि जो कॉर्ड है वो टेंजेंट की तरह बिहेव करना स्टार्ट कर देगी। अगर मेरा if L one tends to zero तो phi one tends to beta one, similarly L two tends to zero then phi two tends to beta two, ठीक है। तो ये हमने बातें लिख के रख ली क्योंकि ये आगे यूज़ होंगी, तो इसलिए हमने स्टार्टिंग में इस तरीके से लिख लिया। उसके बाद क्या, ये आपको सारे एग्जाम्पल लिखना, ये नहीं लिखना था, ओके। उसके बाद क्या है, हमें क्या दे रखा है क्वेश्चन के अंदर कि हम पहले लेके चलेंगे कि फंक्शन एनालिटिक है और f dash z naught equals to zero है। फिर हमें इसको कन्फॉर्मल प्रूव करना। कन्फॉर्मल प्रूव करने के लिए हमने एक तरीके से क्या करना है कि इनके टेंजेंट्स के बीच का एंगल सेम रहे। टेंजेंट के बीच का एंगल क्या है, देखो इस टेंजेंट के बीच का एंगल क्या है, alpha one minus alpha two. इनके टेंजेंट के बीच का एंगल क्या है, beta one minus beta two. मतलब हमें इस थ्योरम में प्रूव करते हुए क्या करना, alpha one minus alpha two equal to beta one minus beta two कर दें, मतलब टेंजेंट्स के बीच का एंगल सेम आ जाए तो वो कन्फॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। तो उसको इसकी किसकी हेल्प से करेंगे हम, यही इसकी हेल्प से कि पहले हम एफ एफ जेड को एनालिटिक लेके चलेंगे। अगर हम एफ जेड को एनालिटिक ले रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि एफ जेड को अगर एनालिटिक ले रहे हैं तो उसकी नेबरहुड पे भी और उस पॉइंट पे भी जो हमारा फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल हो जाएगा। तो f dash z naught differentiability की कंडीशन लगाते हुए हम क्या लिखेंगे, limit z tends to z naught f of z minus f of z naught upon z minus z naught. क्या लिखा है, सिर्फ और सिर्फ डिफरेंशिएशन की जो हमारी डेफिनेशन होती है वो लिखे, क्योंकि हमें फंक्शन एनालिटिक दे रखा है। अब हम क्या करेंगे, दो वैल्यूज़ के लिए लेंगे, एक बार तो जेड की वैल्यू जेड वन रखेंगे, एक बार तो जेड की वैल्यू जेड वन के लिए लेंगे, एक बार जेड की वैल्यू जेड टू के लिए लेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे जेड की जगह जेड वन, तो क्या हो जाएगा, जेड की जगह जेड वन पुट करने से f of z one minus f of z naught upon z one minus z naught, limit z one tends to z naught.
देखो ये आ गया हमारा। अब एक बात और सुनो ध्यान से कि जैसे मेरी जेड वन की इमेज मैप करेगी यहाँ पे, वो क्या होती है एक तरीके से एफ ऑफ जेड वन बोल लो या डब्ल्यू बोल लो, सेम बात है, क्योंकि हमारा फंक्शन किस तरीके का होता है, f of z equals to W, यही फंक्शन होता है मैपिंग के अंदर, ठीक है, f of z equal to W. तो जेड वन की जो इमेज होगी या तो हम बोल दें एफ ऑफ जेड होगी या फिर डब्ल्यू बोल दें। सिमिलर इसको हम एफ ऑफ जेड वन को क्या भी बोल सकते हैं, डब्ल्यू वन भी बोल सकते हैं। तो limit z one tends to z naught W one minus W naught upon Z one minus Z naught किसके इक्वल चल रहा है हमारा, ये एफ डैश जेड नोट के इक्वल चल रहा है। तो हमारी ये वाली टर्म आ गई इस तरीके से। W one minus W naught की वैल्यू का भी पता है, Z one minus Z naught की वैल्यू का भी पता है, ठीक है। तो W one minus W naught हमारा क्या हो जाएगा, W one minus W naught हमने यहाँ पे लिया था एल वन ई की पावर आयोटा फाइव वन, तो एल वन ई की power iota phi one upon Z one minus Z naught क्या हो जाएगा, Z one minus Z naught हमने यहाँ पे लिया था आर ई की power iota theta one, R E की पावर आयोटा थीटा वन, ये हो गया। अब देखो जैसे ये तो जेड और जेड नोट के लिए थी, अब हमारी जो थीटा और फाई चेंज, अ, की टर्म में चेंज हो गया है, तो हमारा अगर जेड वन जेड नोट की तरफ टेंड कर रहा था तो जो हमारा थीटा वन है वो अल्फा वन की तरफ टेंड कर रहा था, राइट। तो हम वही लिख देंगे यहाँ पे कि जो मेरा लिमिट है इस तरीके से हो जाएगी कि थीटा वन टेंड करेगा अल्फा वन की तरफ, limit theta one tends to alpha one L one by R E की power iota phi one minus theta one. जो थी, अ, अगर Z one minus Z naught, देखो यहाँ पे बताया था अगर Z one minus Z naught zero की तरफ टेंड करा तो थीटा वन अल्फा वन की तरफ टेंड करा, तो वही बात यहाँ पे लिखी है। तो ये बात हो गई थी, इतना हमें समझ आ गया अब अच्छे से, ओके। उसके बाद देखो जैसे हमने क्या कर रखा और भी वैल्यूज़ ली हैं उसी तरीके से एफ डैश जेड नोट, क्योंकि हमें पता है यहाँ पे कि एफ डैश जेड नोट है ना वो नोट इक्वल्स टू जीरो है, ये कंडीशन और हमने यूज़ करी क्योंकि f dash Z naught equal to zero है तो इसके लिए पर्टिकुलर वैल्यू अगर हम जेड नोट ले लें तो वो भी नोट इक्वल टू जीरो होगा। अगर ये नोट इक्वल टू जीरो तो इसकी वैल्यू भी हम उसी तरीके से ले सकते हैं जैसे हमने पहले वाली सारी वैल्यू ली है कि एफ डैश जेड नोट इस तरीके से हो जाएगा आर ई की आयोटा कोई भी एंगल ले लो, जैसे हमने यहाँ पे ले लिया लैम्डा, तो इस तरीके से हम इसको भी लिख सकते हैं। तो इसकी वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे, क्योंकि अगर ये नॉन जीरो तो इसकी कुछ वैल्यू होगी, कुछ वैल्यू इस तरीके की होगी, क्योंकि सारी वैल्यू हमने इसी तरीके ली थी आर ई की आयोटा टाइप से, तो हमने इसको भी इसी तरीके का ले लिया। अब इसकी वैल्यू हम यहाँ पे लिख देंगे आर ई की iota lambda equals to limit theta one tends to alpha one L one by R E की power iota phi one minus theta one, ये हो गया। उसके बाद हमने क्या करना है, इसके अंदर कंपेयर कर लेनी है वैल्यूज़ को। जैसे आर को अगर हम कंपेयर करें तो हमारी ये वाली टर्म आ जाएंगी, ठीक है, आर को अगर हम कंपेयर करें तो इस तरीके के टर्म आ जाएंगे। उसके बाद ई की आयोटा, ई की आयोटा है और लैम्डा को कंपेयर करें तो हमारा ये आ जाएगा। ऑन कंपेयरिंग लिख देना, on comparing R equal to L one by R. Angle के लिए तो इसकी बात है, अगर हमारा थीटा वन अल्फा वन की तरफ टेंड कर रहा है, ये बात कब थी, जब आर टेंड करेगा जीरो की तरफ, यहाँ पे आर की बात है तो हम यहाँ पे आर की ही लिमिट ले लेते हैं, limit R tends to zero and lambda को कंपेयर करेंगे फिर हम यही ले लेंगे limit theta one tends to alpha one, क्योंकि यहाँ पे तो थीटा वन और इसकी बात हो रही है phi one minus theta one. ठीक है, अब देखो जैसे थीटा वन टेंड करा अल्फा वन की तरफ, सिमिलर हम यहाँ पे एक चीज़ भी तो और होती है कि जो मेरा फाइव वन है वो किसकी तरफ टेंड कर रहा है, बीटा वन की तरफ। ठीक है, ये भी है ना कि अगर मेरा ये जेड वन जेड नोट की तरफ टेंड करा तो ये वाली बात तो है ही, सिमिलर हमारा यहाँ पे ये भी तो हो जाएगा फाइव वन बीटा वन की तरफ टेंड कर रहा है इस तरीके से। तो अगर हम ये लिमिट लगा दें तो लैम्डा किसके इक्वल आ गया, इसकी तरफ टेंड कर रहा है तो beta one minus alpha one के इक्वल आ गया क्या, लैम्डा। लैम्डा हमारा यहाँ पे आ गया beta one minus alpha one, ये हो गई हमारी लैम्डा की वैल्यू। ठीक है, अब ये हो गया। मैंने क्या बोला था, एक बार तो हम जेड वन पॉइंट के लिए लेंगे, एक बार जेड टू पॉइंट के लिए लेंगे। Similarly at Z equals to Z two, अगर जेड टू है तो हमारा जो लैम्डा है वो किस तरीके का हो जाएगा, यहाँ पे लैम्डा हो जाएगा beta two minus alpha two, इस तरीके का हो जाएगा। अब ये दोनों वैल्यू लैम्डा की हैं तो इनको हम कंपेयर कर सकते हैं, beta one minus alpha one equal to beta two minus alpha two. इधर इसको ले आओ उधर उसको ले जाओ तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे beta one minus beta two equals to alpha one minus alpha two. इसका मतलब टेंजेंट्स के बीच का एंगल हो गया इक्वल। जब टेंजेंट्स के बीच का एंगल इक्वल हो जाता है, उनकी सेंस सेम हो जाती है, तो जो हमारी मैपिंग होती है वो कैसी होती है, कन्फॉर्मल। तो ये थी इसकी सफिशिएंट कंडीशन का पार्ट। सबसे पहले हमने इस तरीके से इसको लिया, फिर हमें बोल रखा था एनालिटिक है तो डिफरेंशिएबल भी होगा, फिर हमें दो पॉइंट लेने थे जेड वन और Z two. Z one point हमने लिया तो यहाँ पे जेड वन लिख दिया, उसके बाद जो जो कंडीशन थी वो सारी लिख दी। फिर हमारा ये नॉन जीरो था तो इस तरीके से हो गया, इस तरीके से हमने कर दिया और ये हो गया हमारा कन्फॉर्मल प्रूफ। एक एक स्टेप आपको अच्छे से करना है, छोटी छोटी चीज़ें हैं, मैं मान रही हूँ इस, इस वाले थ्योरम के अंदर कि हमें लर्न करनी पड़ेंगी, लेकिन करनी तो है ही। तो इसको बिल्कुल एक एक स्टेप को आप करेंगे, फिर नोटबुक में लिख के देखेंगे तो अच्छे से आपकी हो जाएगी। ये तो थी हमारी क्या सफिशिएंट कंडीशन। अब हम करेंगे नेसेसरी कंडीशन। देखो अब है हमारी नेसेसरी कंडीशन, इसमें अब हम क्या करेंगे, कन्फॉर्मल तो लेके चलेंगे, एक तो हमें प्रूव करना है कि वो एनालिटिक है। एनालिटिक में हम सी आर इक्वेशन को प्रूव कर देंगे। मैं बताऊंगी सी आर इक्वेशन क्या होगी, मतलब जो आएगी ना वही सी आर इक्वेशन ही होगी। एनालिटिक के लिए सी आर इक्वेशन प्रूव होते ही जो फंक्शन है ना वो एनालिटिक हो जाएगा यहाँ पे।
ये हमें 5.2 में पढ़ना है, ओके। तो हमारा ये हो जाएगा कि जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारी जो इक्वेशन है वो सी आर इक्वेशन बन जाएगी, सी आर इक्वेशन से एनालिटिक हो जाएगा, साथ में हमारा F dash Z not equals to zero आ जाएगा। अगर कन्फॉर्मल है तो हमें ये दोनों चीज़ प्रूव करके दिखानी है, ठीक है। यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। अब नेसेसरी कंडीशन से हम क्या लेके चलेंगे, कन्फॉर्मल ले लिया है तो हम मैप कर करवा देंगे। तो हमने ले लिया W equal to F of Z हमारा फंक्शन था, जो कि हम इस तरीके से लिख सकते हैं, U plus iota V, W को you plus iota we लिख सकते हैं, जहाँ पे जो मेरा you function है वो एक्स वाई का फंक्शन है, जो मेरा वी होता है वो भी एक्स वाई का, मतलब मैप इसी तरीके से होता है ना हमारे, जैसे Z equal to X plus iota Y, F of X plus iota Y, तो डब्ल्यू और ये F of X plus iota Y equal to U plus iota Y, मतलब you x Y का फंक्शन है, वी भी एक्स वाई का फंक्शन है, इस तरीके से हमने लिख दिया, ठीक है। जो हमारी conformal mapping है वो डिफाइन करी गई है यहाँ पे। अब conformal mapping है तो ध्यान से सुनना, जो इनके बीच के एंगल्स होंगे वो क्या होंगे, सेम होंगे। और वो जो एंगल का डिफरेंस है यहाँ पे हमने डी अल्फ़ा और डी बीटा टाइप से ले रखा है, ठीक है। अब इन्होंने एक लाइन लिख रखी है, हमने है ना पीडी के अंदर इस तरीके से पढ़ते थे हम, हमने ये I think PD के अंदर ही पढ़ा है आपने ये बात, ये होता था वहाँ पे डी आर डी एक्स और डी वाई इस तरीके से, एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस, ठीक है। इस तरीके से होती थी कि डी आर का square equal to D Y का स्क्वायर प्लस डी एक्स का स्क्वायर, ये पढ़ रखा है हमने। यहाँ पे हमारा जो हम एंगल लेके चलेंगे डी अल्फ़ा और डी बीटा, तो यहाँ पे अल्फ़ा हो जाएगा। ये आपको डायग्राम एग्जाम में नहीं बनाना, बस मैं आपको सिखा रही हूँ किस तरीके से लिख रखा है। तो डी अल्फ़ा का square equal to D X का स्क्वायर प्लस डी वाई का स्क्वायर, ये हमने स्मॉल लाइन एलिमेंट ले रखे हैं इसके अंदर। स्मॉल लाइन एलिमेंट का क्या मतलब है कि जैसे एक तो हमारे पास पूरी कर्व हो, एक हम इसका छोटा सा हिस्सा उठा ले तो उसको स्मॉल पार्ट बोल देते हैं कर्व का, वही बात है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे डी भी लगा रखा हमने, इतना छोटा पार्ट लिया उस पूरी चीज़ का कि हमने डी लगाया उसके आगे, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, डी अल्फ़ा का square equal to D X का स्क्वायर प्लस डी वाई का स्क्वायर। सिमिलर अगर हम यहाँ पे बीटा ले लेंगे तो डी बीटा का square equals to D X का स्क्वायर, सॉरी अगर हम बीटा लेंगे तो अगर हमने यहाँ पे बीटा लिया तो हमारा ये you we बन जाएगा, क्योंकि बीटा हमारा you we वाले में है ना, तो डी यू डी वी और डी बीटा, तो डी बीटा का square equal to D U का स्क्वायर प्लस डी वी का स्क्वायर, ठीक है। तो हमारी ये वाली वैल्यू आ गई। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, जो डी यू और डी वी की वैल्यू है वो निकाल के इस इक्वेशन के अंदर पुट करेंगे। देखो यू हमें दे रखा है इस तरीके से, मैंने इसलिए बताया था यहाँ पे U O F X Y का फंक्शन है। ये हमने टोटल डिफ्रेंशिएशन वाली कंडीशन पढ़ रखी है कि अगर मान लो मेरे पास इस तरीके से अगर मुझे डी यू की वैल्यू निकालनी है तो वो मैं क्या करूँगी, कर्ल you का कर्ल एक्स के रिस्पेक्ट में निकाल के डी एक्स से मल्टीप्लाई कर दूँगी, curl U by curl X, curl U by curl U by curl X into D X, curl U by curl Y into D Y, ये बातें हमने पढ़ रखी हैं अच्छे से। उसके बाद डी वी अगर मैं निकालना चाहूँ तो वो क्या होगा, curl V upon curl X into D X plus curl V upon curl Y into D Y, ठीक है।
Curl x d x plus curl v upon curl y into d y. अब कुछ नहीं करना, ये जो वैल्यूज़ आई हैं वो इसके अंदर पुट कर देनी है। तो हमारा किस तरीके से हो जाएगा, डी बीटा का स्क्वायर इक्वल्स टू क्या लिख देंगे हम यहाँ पे, इसकी वैल्यू को, डी यू के स्क्वायर की वैल्यू को, curl u upon curl x d x plus curl u upon curl y d y का whole square plus curl v upon curl x d x plus curl v upon curl y d y का होल स्क्वायर। होल स्क्वायर है तो ओपन कर दो, क्या हो जाएगा, curl u upon curl x का होल स्क्वायर डी एक्स का whole square plus curl u upon curl y का होल स्क्वायर डी वाई का whole square plus two curl u by curl x curl v curl u by curl y into में डी एक्स डी वाई, ये हो गया, ठीक है। प्लस में अब इस वाले का सोल्व करो, इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, curl v upon curl x का होल स्क्वायर डी एक्स का होल स्क्वायर प्लस इसका square curl v upon curl y का होल स्क्वायर डी वाई का whole square plus two curl v upon curl x curl v upon curl y d x d y, हमारा ये हो गया इस तरीके से। ओके, उसके बाद हमने क्या करना है, ये डी एक्स वाले दोनों हैं तो इसमें से डी एक्स का स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, तो हमारा क्या बन जाएगा यहाँ पे, curl u upon curl x का whole square plus curl v upon curl x का होल स्क्वायर इंटू में डी एक्स का होल स्क्वायर। उसके बाद इन दोनों में डी वाई का स्क्वायर कॉमन है तो curl u upon curl y का whole square plus curl v upon curl y का होल स्क्वायर इंटू में डी वाई का होल स्क्वायर प्लस, ये लाइन नेक्स्ट शुरू हो गई है, plus d x by d y और टू कॉमन इनमें आ रहा है तो टू क्या हो जाएगा, curl u upon curl x curl u upon curl y plus curl v upon curl x curl v upon curl y into में d x d y, d x और डी वाई, हमारे पास ये टर्म आ गई। अब जो हमें ध्यान से सुनना क्या बात है कि हमें कन्फॉर्मल तो दे रखा है, अगर हमें कन्फॉर्मल दे रखा है तो जो हमारे एंगल्स हैं वो हमारे क्या होंगे, यहाँ पे एंगल्स को ही हम कंपेयर करेंगे, राइट, क्योंकि मतलब डी अल्फ़ा और डी बीटा जो हमारे होंगे, मतलब जो चेंज होगा एंगल का, टेंजेंट्स के बीच का जो चेंज होगा वो टेंजेंट्स के बीच का चेंज है ये डी अल्फ़ा और डी बीटा, जैसे उसमें अल्फ़ा वन माइनस अल्फ़ा टू था ना, यहाँ पे डी अल्फ़ा और डी बीटा ले लिया, ठीक है। तो अगर वो इस तरीके से है तो जो हमारा डी अल्फ़ा और डी बीटा वो क्या हो जाएगा, कंपेरेबल हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, क्यों लिया हमने, क्योंकि कम इस, इस वाली कंडीशन के अंदर जो conformal mapping है वो हम लेके चले हैं, अगर हम कन्फॉर्मल लेके चले हैं तो जो एंगल्स हैं वो इक्वल हैं, मतलब कंपेयरेबल हैं, तो हम क्या कर देंगे, कंपेयर कर देंगे जो हमारी ये वाली इक्वेशन आई इसको अल्फ़ा वाली इक्वेशन के साथ। ठीक है, अगर हम कंपेयर करेंगे तो ध्यान से देखो, अब इसके साथ एक्स स्क्वायर है, अब इन दोनों को तो कंपेयर करें अल्फ़ा और बीटा वाली टर्म को, तो इसके साथ डी एक्स स्क्वायर है, तो हम यहाँ पे निकालेंगे इनका रेशो, क्योंकि रेशो से ही हम इनको ईजिली कंपेयर कर पाएंगे। तो हम निकालेंगे इस तरीके से डी बीटा का स्क्वायर रेशो डी अल्फ़ा का स्क्वायर। तो डी एक्स का स्क्वायर यहाँ भी है और यहाँ भी है, इसका कोफिशिएंट में वन है, इसके कोफिशिएंट में भी वन है, तो ये किस तरीके से बन जाएगा, रेशो अगर हम ले रहे हैं तो डी एक्स स्क्वायर के बाय जो इसका कोफिशिएंट है वही इसका कोफिशिएंट लेंगे तो क्या होगा, curl u upon curl x का whole square plus curl v upon curl x whole square by में वन इक्वल्स टू जो डी वाई का कोफिशिएंट है यहाँ पे वन है, तो curl u upon curl y का whole square plus curl v upon curl y का होल स्क्वायर बाय में वन। यहाँ पे डी एक्स डी वाई का कोफिशिएंट ये है, यहाँ पे डी एक्स डी वाई है ही नहीं, मतलब इस, ये नहीं है zero into d x d y, तो इसका डिवाइड में जीरो, ये हमारा कंपेयर करने के बाद आ जाएगा, ये आ गया। उसके बाद हमें क्या करना है इसके अंदर, जैसे हमारा ये वन वन है, मतलब ये इसके बारे में ये इसके बारे में है, तो इन दोनों को कंपेयर कर सकते हैं। तो curl u upon curl x का whole square plus curl v upon curl x का whole square equals to curl u upon curl y का whole square plus curl v upon curl y का होल स्क्वायर। एक तो ये इक्वेशन बन गई। अब इसको या तो इससे कंपेयर करो या इससे, क्योंकि जीरो इंटू समथिंग होना तो वो तो जीरो ही आएगा, मतलब इसके इक्वल में जीरो ही आएगा, क्योंकि अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को ले लूँ तो ये जीरो उधर जाएगा तो जीरो इंटू समथिंग जीरो हो जाएगा, इन दोनों को ले लूँ तो भी जीरो इंटू समथिंग जीरो हो जाएगा। तो curl u upon curl x curl u upon curl y curl u upon curl x curl u upon curl y plus curl v upon curl x curl v upon curl y क्या आ गया इक्वल्स टू जीरो। तो हमारे पास दो इक्वेशन इस तरीके से बन गई। ठीक है, अब अगर हम ये वाली इक्वेशन ले लें, इस वाली इक्वेशन को, तो हम क्या करेंगे, जो ये वाली टर्म है उसको उधर लेकर चले जाएंगे, तो curl u upon curl x curl u upon curl y equals to हो जाएगा minus of curl v upon curl x curl v upon curl y, ये हो गया। उसके बाद हमने क्या करना है, जो ये हमारी जो वैल्यू है curl v upon curl y वाली वो इसके बाई में ले आएंगे, तो curl u upon curl x upon curl v upon curl y हो गया minus of curl v upon curl x upon में जो ये वाली टर्म है उसको नीचे ले आएंगे तो curl u upon curl y हो गया। इसको हमने नाम दे दिया लैम्डा का, अपनी मर्जी से लैम्डा आपकी जो मर्जी आप वो नाम दो, साई लैम्डा कुछ दो, ठीक है, ये हो गया curl u upon curl x. उसके बाद हमने क्या किया, इस वाली टर्म को लैम्डा नाम दे दिया है, तो हम अगर इस वाली टर्म को अगर हमने लैम्डा नाम दे दिया है, इस वाली टर्म को भी लैम्डा नाम दे दिया, इस वाली टर्म को भी लैम्डा नाम दे दिया। अगर एक बार के लिए मैंने इसको लैम्डा मान लिया तो curl u upon curl x किसके इक्वल हो जाएगा, लैम्डा के इक्वल हो जाएगा। तो लैम्डा के इक्वल हो गया तो lambda into curl v upon curl y हो गया, तो lambda into curl v upon curl y हो गया, ये इक्वेशन आ गई। अगर एक मिनट के मैंने इसको लैम्डा मान लिया तो curl v upon curl x minus of curl v upon curl x equal to lambda into curl v upon curl y हो जाएगा। तो इस तरीके से हो जाएगा कि curl v upon curl x equal to, यहाँ पे माइनस लगा दो, वहाँ पे माइनस लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है, minus of lambda curl u upon curl y. तो ये आ गई हमारे पास इक्वेशन।
ठीक है। अब जो ये curl u upon curl x और curl v upon curl x की वैल्यू आई है, इसीलिए यहाँ पे माइनस लगाया था क्योंकि मर्जी है स्क्वायर तो करेंगे, किसी साइड लगा लो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब जो ये वैल्यू आई curl u upon curl x और curl v upon curl x की वैल्यू, ये यहाँ पे हम कर देंगे इस इक्वेशन के अंदर पुट, तो पुट कर दो, इस इक्वेशन के अंदर पुट कर रही हूँ मैं, यहाँ पे लिख देना अच्छे से, ओके। तो क्या होगा, lambda curl v upon curl y का whole square plus minus of lambda curl u upon curl y का होल स्क्वायर इक्वल्स टू हमारा क्या हो जाएगा, curl u upon curl y का square plus curl u, sorry curl v upon curl y का स्क्वायर, ये हो गया। अब इसको सोल्व करो, lambda square curl v upon curl y का whole square plus lambda square curl u upon curl y का होल स्क्वायर, एक माइनस में इधर ले आओ, curl u upon curl y का whole square curl v upon curl y का whole square equals to zero. ये वाली टर्म और ये सॉरी ये वाली टर्म और ये वाली टर्म में से curl v upon curl y का होल स्क्वायर can common आया तो lambda square minus one, curl v upon curl y का होल स्क्वायर, इन दोनों में से lambda square minus one, curl u upon curl y का होल स्क्वायर इक्वल्स टू हमारा क्या आ गया यहाँ पे zero. Lambda square minus one दोनों में से कॉमन आ रहा है तो इस तरीके से लिख देंगे, curl v upon curl y का whole square plus curl u upon curl y का whole square equals to zero. अब इन ये दोनों इक्वेशन है, ध्यान से सुनो, ये दोनों इक्वेशन है, इनका स्क्वायर है और उनको ऐड कर रखा है। एक तो किन्हीं टर्म का स्क्वायर कर रखा, मतलब ये टर्म पॉजिटिव आंसर देंगी और उनको ऐड कर रखा है, तो ये जीरो तो होंगी नहीं, तो जीरो कौन होगा, लैम्डा स्क्वायर माइनस वन, तो ये तो जीरो है नहीं, तो जीरो होगा लैम्डा स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। तो जीरो हो गया हमारा ये, तो यहाँ से लैम्डा स्क्वायर की वैल्यू आ गई प्लस माइनस वन, ठीक है, सॉरी लैम्डा की वैल्यू आ गई plus minus one, lambda square तो वन आ गया ना, तो लैम्डा क्या हो गया प्लस माइनस वन हो गया, तो ये हो गया lambda equal to plus minus one. अब इसमें सिर्फ छोटी सी बात रह गई है कि अगर मैं इसके अंदर लैम्डा की वैल्यू वन रख दूँ, ठीक है, अगर मैं इसके अंदर लैम्डा की वैल्यू वन रख दूँ तो curl u upon curl x equals to आ जाएगा curl v upon curl y, curl v upon curl x equals to आ जाएगा minus of curl u upon curl y, और यही हमारी सी आर इक्वेशन होती है। और अगर मैं लैम्डा की वैल्यू माइनस वन रख दूँ तो curl u upon curl x equal to minus one curl v upon curl y हो जाएगा, और curl u upon curl x equals to minus minus क्या हो जाएगा plus curl v upon curl y हो जाएगा। वो भी हमारी इसी तरीके की इक्वेशन होती है, तो मतलब दोनों ही हमारी सी आर टाइप की इक्वेशन बन जाएंगी। और अगर हम सी आर टाइप की इक्वेशन बना देते हैं तो वो हमारा क्या हो जाता है प्रूफ एनालिटिक, ये एनालिटिक प्रूफ हो गया। हमने क्या लेके चलना था, कन्फॉर्मल लेके चलना था, एनालिटिक हमने प्रूफ कर दिया, एनालिटिक तो प्रूफ कर ही दिया, साथ में हमारा जो डिफरेंशिएबल वाला पार्ट है वो भी नॉन जीरो आ गया था। तो हमारा ये क्या हो गया यहाँ पे थ्योरम का जो नेसेसरी पार्ट था कि ये हम लेके चले हैं और ये दोनों पार्ट हमने प्रूव कर दिए। तो इस तरीके की थी आपकी ये थ्योरम। जो आपका डायग्राम है वो लास्ट लेक्चर मैंने बहुत अच्छे से समझाया, एक एक चीज़ आपको आनी चाहिए, बिल्कुल सारी चीज़ इस थ्योरम की। अगर आपके ये एग्ज़ाम में आ जाता तो आपको आना चाहिए, ठीक है। तो आप ये इस तरीके से करेंगे। उसके बाद हमारा एक दे रखा छोटा सा पॉइंट बता ही देती हूँ आपको कि कोफिशिएंट ऑफ मैग्नीफिकेशन नाम से एक पॉइंट दे रखा है, कोफिशिएंट ऑफ मैग्नीफिकेशन। कुछ नहीं है इसमें, बस आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको ये बोल दे कोफिशिएंट ऑफ मैग्नीफिकेशन का मतलब क्या है, एक तरीके से मैग्नीट्यूड, तो आपको वहाँ पे फॉर्मूला लगाना है dash alpha plus iota beta. कुछ नहीं है, सिर्फ कंपलसरी क्वेश्चन के लिए है एक छोटी सी बात। और अगर बोल दे एंगल ऑफ रोटेशन है, एंगल ऑफ रोटेशन क्या है यहाँ पे, एंगल को हम इस तरीके से बोलते हैं, जैसे एंगल होता है ना उसको हम बोलते हैं आर्ग्यूमेंट, तो argument of F dash alpha plus iota beta लिखना है, ठीक है। अगर कोफिशिएंट ऑफ मैग्नीफिकेशन है तो मोड लेना है, F dash alpha plus iota beta का, एंगल ऑफ रोटेशन निकालना है तो आर्ग्यूमेंट लेना है F dash alpha plus iota beta का। देखो, find the coefficient of magnification and angle of rotation at z equals to plus iota for the transformation W equal to Z square. W equal to Z square दे रखा है, हमें क्या निकालना है इसके अंदर, कोफिशिएंट ऑफ मैग्नीफिकेशन मतलब कि एफ डैश फॉर्मूला लगेगा, angle of rotation argument of ये फॉर्मूला लगेगा। उसके लिए हमें एफ डैश जेड चाहिएगा, तो हमें जो एफ ऑफ जेड है वो जेड स्क्वायर दे रखा है, तो एफ डैश जेड मतलब उसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, टू जेड हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा इस तरीके से आ गया हमारा ये टू जेड। जो क्वेश्चन के अंदर है वो हमारा जेड दे रखा है टू प्लस अयोटा, तो हम यहाँ पे टू प्लस अयोटा कर देंगे, यहाँ पे भी टू प्लस अयोटा कर देंगे, जेड की वैल्यू तो मल्टीप्लाई कर दो फोर प्लस टू अयोटा आ गया। मोड ऑफ इसका निकालोगे, अगर इसका मोड करोगे F dash two plus iota का, तो ये वैल्यू आ गई mod of Z four plus two iota. इसका मोड किस तरीके से निकलेगा, अंडर रूट ऑफ फोर का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, ये आ गया two root five. Similar argument of F dash Z है हमारा यहाँ पे, ये आ गया। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा आर्ग्यूमेंट एफ डैश जेड की वैल्यू निकालती वो आर्ग्यूमेंट हम किस तरीके से निकालेंगे यहाँ पे, देखो जैसे हमारे ये होता है ना x plus iota y, argument मतलब एंगल टेंजेंट इनवर्स किस तरीके से निकालते हैं हम, tangent inverse y by x, यही होता है। अगर हमें एंगल निकालना तो tangent inverse y by x इसी तरीके से निकालते हैं। तो यहाँ पे ये एक्स प्लस अयोटा वाई लगा लो, अगर आपको इसका एंगल निकालना तो tangent inverse y by x, तो two by four tangent inverse one by two आ गया, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी कर लेते हैं कि if u equals to this v equal to this, show that the curve u equal to k one v equal to k two cut orthogonally. सबसे पहले तो ऑर्थोगोनल कट करने का मतलब क्या है कि वो 90 डिग्री पे कट कर रही हैं एक दूसरे को, 90 डिग्री पे ऑर्थोगोनल कट मतलब 90 डिग्री पे कट, ठीक है। यू हमें दे रखा है, वी हमें दे रखा है, शो करना है कि जो ये कर्व दे रखी है वो कट कर रही है orthogonally at all points कर्व अगर ऑर्थोगोनली कट कर रही है तो इसका मतलब क्या है कि जो हमारी कर्व की टेंजेंट बनी होंगी ना वो ऑर्थोगोनली कट कर रही है ना, क्योंकि टेंजेंट ही तो हम अगर वैल्यू निकालेंगे तो टेंजेंट के अकॉर्डिंग निकालेंगे। इसका मतलब जो टेंजेंट होंगी उनके बीच का एंगल होगा वो 90 डिग्री होगा, ठीक है। अगर हमारा टेंजेंट के बीच का एंगल 90 डिग्री होता है तो उस केस के अंदर जो हमारी स्लोप्स होती हैं ना, जो भी इन कर्व्स की हम स्लोप निकालेंगे उन दोनों के प्रोडक्ट किसके इक्वल होगी। जैसे इसकी हम मान, मान लेंगे एम वन, इसकी हम मान, मान लेंगे एम टू, तो उन दोनों के स्लोप के प्रोडक्ट का आंसर कितना होगा, माइनस वन। ये हमने जूनियर क्लासेस में पढ़ रखा है कि अगर हमारा, अ, जो एंगल है वो 90 डिग्री बन रहा है तो जो स्लोप्स के प्रोडक्ट हो वो माइनस वन होगी। फिर इन्होंने क्या बोला ही कट करी orthogonally at the point of intersection but the transformation W equal to U plus iota V is not conformal. वो conformal नहीं है, ये भी हम प्रूव कर देंगे लास्ट में, क्योंकि वो सी conformal के लिए हमारा क्या है, अभी मैंने थ्योरम कराई कि एनालिटिक होना चाहिए, F dash Z not equal to zero होना चाहिए। एनालिटिक मतलब सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई होना चाहिए। सी आर इक्वेशन ही थी ना ये वाली जो इक्वेशन आई थी, इस तरीके की जो इक्वेशन होती है curl upon curl x curl v upon curl y curl v upon curl x minus of curl upon curl y, ये होती है हमारी सी आर इक्वेशन। तो ये भी सेटिस्फाई होनी चाहिए, ठीक है। अब एक बार तो यही बता देती हूँ कि ये सेटिस्फाई नहीं होगी, क्योंकि जब आप curl upon curl x curl v upon, curl upon curl y निकालोगे ना, और जब यहाँ पे पुट करके देखोगे तो ये आपके इक्वल ही नहीं आएंगे, और अगर आपके ये इक्वल ही नहीं आए तो सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं हुई, तो वो हमारी एनालिटिक नहीं हुई, एनालिटिक नहीं होगा तो conformal भी नहीं होगा। तो ये तो हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अब बात आती है इस पर कि हमें दो कर्व दे रखे हैं, एक तो हमें दे रखा है u equal to two x square plus y square, v equal to, मतलब कर्व तो हमें ये दे रखे हैं, ठीक है। जो हमारी u की वैल्यू है वो ये है, जो v की वैल्यू वो ये है, तो यहाँ पे u की वैल्यू पुट कर दो इक्वल टू के वन, v की वैल्यू पुट कर दो इक्वल टू के टू। जो गिवन कर्व्स है वो कट करते हैं ऑर्थोगोनल, तो जो उनके स्लोप्स ऑफ टेंजेंट है वो, अ, उनकी प्रोडक्ट कितनी होगी, माइनस वन। अब हम क्या निकालेंगे, स्लोप निकालेंगे। स्लोप निकालने का फॉर्मूला क्या था, d y by d x, तो m one equal to d y by d x, इसका कर दो differentiation, d y by d x करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पे, देखो डिफ्रेंशिएशन करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो फोर एक्स प्लस में two y d y by d x equals to में के वन का zero, d y by d x क्या होगा, उधर जाके minus of four x upon में टू वाई हो जाएगा, तो कैंसिल कर दो, minus of two x upon y. Similar यहाँ पे आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो एम टू आ जाएगा, इन दोनों के प्रोडक्ट हमें दे रखे हैं minus one, hence the two curves cut orthogonal. Okay, ये तो हमें प्रूव करना था कि वो ऑर्थोगोनली कट कर रही हैं, तो ऑर्थोगोनली कट कर रही हैं तो इसका मतलब उन दोनों के प्रोडक्ट माइनस वन आनी चाहिए। तो जब हमने इन दोनों के प्रोडक्ट करके देखी ना तो वो माइनस वन आ गई, इसका मतलब वो ऑर्थोगोनली कट कर रही हैं, तो ये हो गया हमारा प्रूफ। और वो क्योंकि सी आर इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रही थी तो इसलिए वो कन्फॉर्मल भी नहीं हुई। जो ये क्वेश्चन मैंने आपको स्टार्टिंग स्किप करा दिया था, उसके बाद मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन वाला सारा हो चुका है। बस थोड़े से एग्जाम्पल रहते हैं इसके, पाँच छः एग्जाम्पल्स रहते हैं। उसके बाद जो ये आपकी एग्जाम्पल्स वाला पार्ट है, मतलब जो आपका एक्सरसाइज से अलावा वो सारा ख़त्म हो गया। फिर बस एक लेक्चर आएगा जो कि एक्सरसाइज का होगा, वो और आप कर लेंगे, फिर आपका सिक्स चैप्टर कंप्लीट। उसके बाद मैं फाइव पॉइंट टू आपको कराऊंगी, आपको ये कहने की नीड नहीं है बार बार कि मैम फाइव पॉइंट टू करा दो करा दो, मैं कराऊंगी फाइव पॉइंट टू भी। इसके बाद ख़त्म होते ही पहले फाइव पॉइंट टू की वीडियोज़ ही आएंगी आपकी। ओके।